अस्सलामुअलैकुम, वेलकम आप सभी का इस नई वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ JKBOSE class 10th social science का आज का सॉलिड पेपर लेकर आया हूँ। आपको पता है कि आज टेंथ का सोशल साइंस का पेपर था। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ आज का सॉलिड पेपर लेकर आया हूँ। ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और उसके साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सअप ग्रुप दोनों ज्वाइन कर देना। दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर ले। तो जान लेते हैं यहाँ पे क्लास टेंथ सोशल साइंस के सॉल्वेड पेपर के बारे में। आज कैसा पेपर आया था उसको हम यहाँ पे देखेंगे। तो स्क्रीन स्क्रीन पे यहाँ पे आपको पेपर दिख रहा होगा। पेपर में आपका जो है यहाँ पे टोटल सेवनटीन क्वेश्चन आए थे। यहाँ पे देख सकते हैं आठ पेज टोटल थे। जेड सीरीज का मेरे पास पेपर यहाँ पे देख सकते हैं, सोशल साइंस का पेपर है। सेवेंटी मार्क्स का पेपर था आपका। तीन घंटे का यहाँ पे आपको टाइम दिया गया था पेपर करने के लिए। तो सबसे पहले हम सेक्शन ए की तरफ चलेंगे। सेक्शन ए से जो आपके मार्क्स आए हैं वो यहाँ पे एक मार्क्स वाले ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, ये सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं। इसमें हम एक एक करके क्वेश्चंस को पढ़ के आपको समझाएंगे किस क्वेश्चन के क्या सही आंसर है। पहला यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन है, Victor Emmanuel two was proclaimed king of Italy in which year. ठीक, जो विक्टर एमेनुअल टू था ये किंग था यूनाइटेड इटली का किस ईयर में। चार ऑप्शंस आपके पास हैं, चार में जो राइट आंसर है वो सी पार्ट है, 1861 में जो था ये किंग था यूनाइटेड इटली का। ठीक, उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू की तरफ हम चलेंगे। क्वेश्चन नंबर टू है यहाँ पे, who organised the distressed UP peasants in 1918 to 1919 AD। ठीक, यहाँ पे चार ऑप्शंस आपके पास है, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, बाबा रामचंद्र। उसके बाद यहाँ पे चार ऑप्शन है, चार में से जो राइट आंसर है वो यहाँ पे आपका सी पार्ट है, बाबा रामचंद्र। ठीक, उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ हम चलेंगे। Rubber cultivation is an example of dash agriculture. ठीक, रबर कल्टीवेशन जो है ये किस टाइप की एग्रीकल्चर की एग्जाम्पल है, ये प्लांटेशन एग्रीकल्चर की एग्जाम्पल है। ठीक, उसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर है, Simon Commission arrived in India in, Simon Commission था जो इंडिया में कब आया था। चार ऑप्शन आपके पास है, चार में से जो राइट आंसर है वो ए पार्ट है, 1928 एडी। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरफ हम चलेंगे। पांचवा क्वेश्चन जो है यहाँ पे आपका आया था, Who was the tenure of Bakshi Ghulam, uh, what was the tenure of Bakshi Ghulam Muhammad. ठीक, ये आप, आपके पास चार ऑप्शन है, चार में जो राइट आंसर है वो यहाँ पे सी पार्ट है, 1953 टू 1963। ठीक, उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ हम चलेंगे। सिक्स जो क्वेश्चन आपका आया था वह है which state is the largest producer of wheat. ठीक, कौन सी स्टेट यहाँ पे लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ वीट है। चार ऑप्शन है, पंजाब, यूपी, राजस्थान एंड मध्य प्रदेश। इसका जो राइट आंसर है वो है यहाँ पे यूपी, उत्तर प्रदेश। ठीक, in 1995 dash as an as the education minister under Bakshi Ghulam Mohammad drafted the education policy of the state. ठीक, 1955 में कौन एजुकेशन मिनिस्टर था जम्मू कश्मीर का जिसने एजुकेशन पॉलिसी स्टेट की बनाई थी। ठीक, तो इसका जो राइट आंसर है वो यहाँ पे है शेख अब्दुल्ला। ठीक, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है वो यहाँ पे आपका है, sugar is an dash based industry. Sugar किस बेस की इंडस्ट्री है, एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री। ठीक, एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री यहाँ पे इसका राइट आंसर है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ हम चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका आया था, rule of the people is known as, ठीक, डेमोक्रेसी, मोनार्की, डिक्टेटरशिप। इसका जो राइट आंसर है वो यहाँ पे है डेमोक्रेसी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपका है agro industries are labour intensive industries, ठीक, इसका जो है एग्रो इंडस्ट्री जो होती है वो लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्रीज होती है, यानी कि इनमें हमें लेबर ज़्यादा लगता है, तो ये आपका राइट आंसर है, ठीक है। एग्रो इंडस्ट्रीज में हमारी लेबर की कास्ट जो होती है वो ज़्यादा यहाँ पे होती है, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है manufacturing is an activity of which type, primary, secondary, tertiary and यहाँ पे चार ऑप्शन है, चार में जो राइट आंसर है वो यहाँ पे आपका बी पार्ट है, सेकेंडरी, ठीक। नेक्स्ट यहाँ पे जो क्वेश्चन है वह है एनडीआरएफ स्टैंड्स फॉर, एनडीआरएफ की आपको डेफिनेशन लिखनी थी, यानी कि फुल फॉर्म आपको लिखनी थी, नेशनल डिजास्टर रेस्पॉन्स फोर्स, ठीक। एन बोले तो नेशनल, डी बोले तो डिजास्टर, आर बोले तो रेस्पॉन्स, एफ बोले तो फोर्स, ठीक। उसके बाद यहाँ पे हरी पर्वत is situated in, ठीक, श्रीनगर, कुपवाड़ा, गांदरबल, लेह। ये जो सर हरी पर्वत है ये श्रीनगर में है, ठीक। इसका जो आंसर है वो श्रीनगर लाइट राइट आंसर है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट जो है which of the following mineral is fossil fuel. चार मिनरल्स यहाँ पे दिए हुए हैं, चार में से कौन सा फोसिल फ्यूल है, जिंक है, बेरियम है, कोल है, यूरेनियम है। इसका जो राइट आंसर है वो यहाँ पे कोल है, कोल जो है वो फोसिल फ्यूल है। उसके बाद there are dash number of Lok Sabha seats in UT Jammu and Kashmir, ठीक। लोकसभा की कितनी सीट्स यूटी जम्मू कश्मीर में है, पाँच, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है the full form of PPP is, PPP की फुल फॉर्म आपको लिखनी थी। पीपीपी की जो फुल फॉर्म होती है वो होती है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है how many union territories are there in India, India में कितनी यूटीज हैं, पहले छः थी, अब यहाँ पे आठ हैं, ठीक, आठ यूनियन टेरिटरीज हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपका है people complaining about democracy shows death. जब लोग डेमोक्रेसी की कंप्लेन करते हैं that means कि पीपल अवेयर है, उनको पता है डेमोक्रेसी की रूल्स एंड रेगुलेशंस के बारे में, तो ए पार्ट जो है इसका right answer, peoples are aware, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है वो यहाँ पे आपका आया था which one of the following disaster isn't prone to Jammu and Kashmir state, ठीक। फ्लड है, अर्थक्वेक है, साइक्लोन है एंड यहाँ पे स्नो एवलांच है, ठीक। फ्लड भी आता है, अर्थक्वेक भी आया है और स्नो एवलांच भी आता है, तो साइक्लोन इसका जो है यहाँ पे राइट आंसर है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे आया था the first industrial exhibition in Jammu and Kashmir was held in which year, 1938, ठीक, 1938 इसका राइट आंसर है। सेक्शन बी की तरफ हम चलेंगे। सेक्शन बी से आपको दो दो मार्क्स वाले क्वेश्चन आपके आए थे। इसमें पहला क्वेश्चन आपका आया था एक्सप्लेन द जवाहरलाल जलियांवाला बाग, इसको जलियांवाला बाग का जो इंसिडेंट था उसको थोड़ा सा आपको लिखना था दो चार लाइन्स में। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आप why were corn laws scrapped, ठीक, एक्सप्लेन थ्री रीजन, तीन रीजन आपको लिखने थे। उसके बाद यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं explain the cause of great depression, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यह लगभग हर साल ये आप, आपका आता ही रहता है। उसके बाद यहाँ पे इसका राइट आंसर भी आपको प्रोटो इंडस्ट्रियलाइजेशन में आया था। उसके बाद describe distribution of coal in India, ठीक, इसकी आपको जो है वो डिस्क्राइब करना था। उसके बाद यहाँ पे आपको मैच करनी थी लिस्ट ए को लिस्ट बी के साथ। यहाँ पे यूनियन ऑफ इंडिया जो है वो प्राइम मिनिस्टर है, स्टेट जो है यहाँ पे आपका आ जाएगा गवर्नर, उसके बाद म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन का आ जाएगा मेयर, उसके बाद ग्राम पंचायत का आ जाएगा सरपंच, ठीक, इस तरह से आपको इसने मैच कर देना था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपके आ गया था name eight national parties of India, ठीक, आठ नेशनल पार्टीज इंडिया की जो उनका नाम आपको लिख लेना था। State how caste inequalities are still continuing in India, थोड़ा सा रीजन आपको एक दो लाइन्स में आपको लिख लेना था। उसके बाद आपका यहाँ पे हो गया। उसके बाद सेक्शन सी की तरफ हम चलेंगे। सेक्शन सी से आपको जो फाइनल टाइप के क्वेश्चन आए थे, यानी कि लॉन्ग आंसर टाइप के पाँच मार्क्स वाले क्वेश्चन आपके आए थे।
इसमें पहला यहाँ पे आपका था briefly trace the process of Italy unification, ठीक, इसको आपको 100 से लेकर 150 वर्ड्स में यहाँ पे इलाबोरेट करके लिख लेना था। यहाँ पे देख सकते हैं आप, नीचे सभी क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने थे, इनमें आपको और पार्ट वैसे किसी का यहाँ पे आया नहीं था, चार पांच क्वेश्चन थे, सबको अटेम्प्ट करना था आपको। Type of soil found in India, discuss any one in detail से किस किस टाइप की सॉइल इंडिया में फाउंड होती है, और एक किसी की एक कोई टाइप को जब आपको डिटेल में लिख लेना था। Major agriculture crops grown in Jammu and Kashmir, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हर साल आता रहता है। तो यहाँ पे खरीफ एंड रबी क्रॉप्स का आपको यहाँ पे जो है वो डिस्ट्रीब्यूशन करनी थी। उसके बाद यहाँ पे आपको एक एक्सट्रैक्ट दी थी, दी हुई थी नीचे, इस एक्सट्रैक्ट को आपने जो है यहाँ पे पढ़ना था। यहाँ पे देख सकते सात आठ लाइन की पैसेज हुई थी, और नीचे यहाँ पे आपके कुछ क्वेश्चन यहाँ पे थे, तीन क्वेश्चन थे, एक एक मार्क्स वाला था, एक दो यहाँ पे दो दो मार्क्स वाले थे, टोटल यहाँ पे पाँच मार्क्स आपको इस वाली पैसेज से यहाँ पे आए थे। उसके बाद सेक्शन डी आपका जो था वो मैप बेस्ड क्वेश्चन थे, तो मैप आपको दिया था, उसके बेस पे यहाँ पे ये क्वेश्चन आपको करना था, ठीक। इसमें यहाँ पे आप देख सकते हैं इन ये जो क्वेश्चन था ये आपके पाँच मार्क्स वाले जो थे, ये मैप बेस्ड दो क्वेश्चन आपके थे, ठीक। Indicate the following given in outline map of India, ये आपको इंडिकेट करने थे ये वाले एरियाज। उसके बाद outline map of India, shade the label to union union unitary countries, ठीक, यहाँ पे आपको यूनिटरी कंट्रीज को चाहो शेड करना था, ठीक। ये था आपका आज का solved question paper social science subject का क्लास टेंथ का। मैंने डिटेल में समझाने की आपकी कोशिश करी, बाकी रोज़ा है, ज़्यादा मैं लंबा खींच नहीं सकता हूँ इसको। तो फिलहाल ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, वो हमने आपके साथ डिस्कस किए। कोई डाउट होगा कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बाकी पीडीएफ की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल।